ये जो दूसरा उदाहरण इसमें कह रहा है ये हमारा द्विघात बहुपद है, ठीक है। इस द्विघात बहुपद का हमें निकालना है शून्यक। क्या निकालना है? शून्यक, यानी x का मान निकालना है, ठीक है, जिससे कि ये पूरा मान क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए। द्विघात बहुपद है तो इसका दो ठो शून्यक निकलेगा, ठीक है। फिर कहता है शून्यक निकाल लेने के बाद शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जाँच करनी है। इनके शून्यक जो होगा, ठीक है, और इस बहुपद का जो गुणांक है, जैसे एक्स स्क्वायर तो इसका कुछ गुणांक है, एक्स का गुणांक है, इनके बीच कुछ संबंध है, रिश्ता है, नाता है, रिलेशन है, है ना, वो क्या है हम लोग जानते हैं। चलो तो पहले शून्यक निकाल लेते हैं। कैसे लिखना है, एक शुरू से हम लोग लेके चले जाते हैं ताकि अच्छी तरह से समझ में आ जाए। सबसे पहले हमें क्या लिखना है, हल लिखना है। सो हम लोगों ने हल यहाँ लिया है। दिया क्या हुआ है, ये बहुपद दिया हुआ है तो लिख लेंगे यहाँ दत्त द्विघात बहुपद, ठीक है। क्या है भाई, तो ये है एक्स स्क्वायर जोड़ सात एक्स जोड़ दस, है ना। हमको इससे पहले क्या करना है, गुणनखंड कर लेना है। गुणनखंड करना तो आता है, यहाँ हम बराबर लगाएँगे। गुणनखंड कैसे करते हैं, देखो ये एक्स स्क्वायर किसी के साथ गुना नहीं हो रहा है, मतलब एक के साथ गुना हो रहा है। ये एक्स स्क्वायर के साथ कुछ है, कुछ नहीं है ना, मतलब एक है, तो एक और इस दस को गुना करेंगे, इसको और इसको गुना करेंगे, कितना हो जाएगा, एक और दस को गुना करेंगे कितना हो जाएगा, दस ही हो जाएगा। अब दस को जो है दो दो करके गुणनखंड करेंगे। पहले एक से टुकड़ा करेंगे, यानी पहले एक से दस को काटो, तो एक से काटोगे तो कितना हो जाएगा, कई बार में एक गुना दस करोगे, पुनः फिर दो से, दो का पाड़ा पड़ो, कई बार में दस आएगा भाई, पाँच बार में, और तो नहीं होगा, तीन से तो कटेगा नहीं, चार से कटेगा नहीं, पाँच से कटेगा, पाँच दूनी दस, तो हम लोगों ने ले लिया है। अब देखो यहाँ जोड़ है, यहाँ जोड़ है तो हम लोग क्या करते हैं, जोड़ते हैं, जोड़ेंगे, जोड़ करके सात आना चाहिए। बोलो किस दो टुकड़े को लेंगे जो सात आ जाएगा, जोड़ेंगे तो एक और दस को जोड़ेंगे तो ग्यारह हो जाएगा, वो तो नहीं लेना है। दो और पांच को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा भाई, दस हो जाएगा ना, हम्म, सात हो जाएगा ना। तो हम इसी दोनों टुकड़ा को लेंगे। बस इसको देखना, यहाँ जोड़ है तो जोड़ के साथ आना चाहिए, अगर यहाँ घटा होता तो घटा के साथ आना चाहिए था, ठीक है। यहाँ जोड़ है तो जोड़ के कितना आना चाहिए, सात आना चाहिए। चलो ये जैसा है वैसा हम लोग इसको उतार देते हैं। अब ये सात, इसमें जोड़ है ना, तो दोनों में हम जोड़ लगाएँगे, दो एक्स जोड़ पांच एक्स, दो है तो दो एक्स, पांच है तो पांच एक्स। तो अब देखो दो एक्स और पांच एक्स जोड़ेंगे तो सात एक्स हो गया। इसको कुछ नहीं करना है, जैसा है वैसा रहने देना है, ठीक है। यहां तक हो गया काम, अब इसका काम खत्म हो गया। इसी तरह से टुकड़ा करना है, ठीक है।
चलो अब क्या करेंगे हम लोग, अब कॉमन लेंगे। इन दोनों को देखो, इन दोनों में देखो और इन दोनों में देखो, इन दोनों में ध्यान से देखो। यहाँ दो ठो एक्स है, कै ठो एक्स गुना हो रहा है, दो ठो एक्स गुना हो रहा है। यहाँ कै ठो एक्स गुना हो रहा है दो के साथ, एक ठो एक्स गुना हो रहा है, मतलब एक ठो एक्स यहाँ भी है और एक ठो एक्स यहाँ भी है। बाकी यहाँ, यहाँ दो है, यहाँ तो नहीं है। तो हमें क्या करना है, एक्स को ले लेना है। एक्स को लिया, उसके बाद ब्रैकेट लगाना है। इसमें दो ठो एक्स में से एक ठो एक्स को बाहर कर लिया तो यहाँ बच गया एक ठो एक्स बच गया। उसके बाद ये जोड़ हो गया। इस एक्स को हमने बाहर कर लिया तो यहाँ क्या बच गया, सिर्फ दो बच गया, तो दो को रहने दो, हो गया। इन दोनों का काम हम लोगों ने कर लिया। इन दोनों में जो कॉमन था, इन दोनों में जो x दोनों में ही था तो x को हमने बाहर कर लिया। ठीक उसी तरह से यहाँ देखो, यहाँ x है, यहाँ तो x नहीं है, है क्या, नहीं है ना। लेकिन देखो ये पांच है, पांच के पांच है, इस दस में पांच है, दस में पांच है ना, पांच दूनी दस, दो और पांच है, गुना हो रहा है यहाँ, दस में दो गुना पांच है, यहाँ पांच गुना एक्स है। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ भी पांच है, यहाँ भी पांच है, तो पांच को ले लेना है। पहले जोड़ को लिख लो, ठीक है, उसके बाद पांच ले लेंगे। अब इस पांच को हमने ले लिया तो बचा क्या यहाँ, एक्स बच गया, ठीक है। उसके बाद जोड़ डालो, क्योंकि जोड़ और जोड़ गुना करेंगे तो जोड़ ही हो जाएगा। मतलब इस जोड़ में से हमने जोड़ को कॉमन में लिया है तो ये जोड़ है, जोड़ में दो ठो जोड़ है तो जोड़ रह गया। या अगर पूरा जोड़ रहे तो हमें यहाँ किसी प्रकार की चिन्हों में दिक्कत वाली बात नहीं होगी, ठीक है। जोड़ डाल दिया। अब इस दस में से पांच को हमने ले लिया तो बोलोगे सर पांच बच गया, नहीं, दस में दो और पांच गुना हो रहा है तो पांच को ले लिया तो दो बच गया यहाँ, ठीक है। ऐसा मत बोलना कि सर दस में से पांच ले लिया तो पांच बच गया, नहीं, गुणनखंड में से लेना है। दस का गुणनखंड में दो और पांच है तो हमने पांच को ले लिया तो अब इसमें कितना बच गया, सिर्फ दो बच गया, ठीक है। अब देखो यहाँ भी एक्स जोड़ दो, यहाँ भी एक्स जोड़ दो, तो हम क्या करेंगे, पहले एक्स जोड़ दो को ले लेते हैं, फिर उसके बाद ये एक्स और इसको लिख लेते हैं, ब्रैकेट लगाएंगे, इस एक्स को लिखेंगे, उसके बाद ये जोड़ पांच है तो जोड़ पांच लिखेंगे, ठीक है। समझ में आ रही बात। अब ध्यान दो, हमने इसका गुणनखंड कर लिया, क्या कर लिया, गुणनखंड कर लिया। अब इसका हम लोग शून्य निकालेंगे, ठीक है, शून्य की यानी x का मान निकालेंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, इस पूरे को लेकर के शून्य कर देना है, ठीक है, ठीक है। यहां लिखेंगे अब, ठीक है, अब लिख लेंगे। लिख करके क्या बोलेंगे कि भाई ये जो एक्स स्क्वायर है जोड़ सात एक्स जोड़ दस बराबर जीरो करेंगे, क्योंकि इसका मान क्या होना है, जीरो होना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ या लगाएंगे, या इसलिए लगाएंगे क्योंकि यहाँ बराबर है, एक तो बराबर यहाँ आएगा। देखो इसका गुणनखंड ये हुआ तो इन दोनों को यहाँ लिख लो सहूलियत के तौर पर, x जोड़ दो, उसके बाद x जोड़ पाँच बराबर जीरो कर देंगे। इतना हो गया, मेरे ख्याल से इतना समझ में आ गया ना।
पहले गुणनखंड कर लेना है, ठीक है। गुणनखंड करने के बाद फिर उसके बाद क्या करेंगे, इस पूरे को ज़ीरो बना देंगे, ठीक है। जो गुणनखंड आएगा उसको यहाँ लिख लो, फिर ज़ीरो कर देंगे। इतना और इतना आपस में बराबर है, बराबर ज़ीरो बराबर ज़ीरो हमने कर दिया, क्योंकि शून्य निकालना है ना, शून्य निकालेंगे तो हम यहाँ बराबर ज़ीरो लगा देंगे, लगा दिए। अब देखो अब क्या करना है, एक बार इसको लेके ज़ीरो करना है और एक बार इसको लेके ज़ीरो करना है, ठीक है। कैसे करेंगे देखो, एक बार हम x जोड़ दो लेंगे बराबर ज़ीरो करेंगे, ठीक है। कहने का मतलब है, देखो ध्यान, ये हुआ क्या, अगर हम ये x जोड़ दो और x जोड़ पांच क्या हो रहा है, गुना हो रहा है, तो इसको हम इस पार लेके आ जाएँगे तो क्या हो जाएगा, ये गुना हो रहा है तो बराबर की इस पार आके भाग हो जाएगा, यानी ज़ीरो बटा इतना। छोड़ो, अगर उतना समझ में नहीं आता तो सिंपल से समझो, एक बार x जोड़ दो बराबर ज़ीरो लेना है तो क्या हो जाएगा, ध्यान दो, x को छोड़ दो इधर, ठीक है, इस दो को बराबर के उस पार लेके चले जाओ, ये दो जोड़ में है तो इस पार आके क्या हो जाएगा, घटा घटा दो हो जाएगा, ठीक है। ज़ीरो चला गया, ज़ीरो तो खत्म हो गया ना, क्योंकि ज़ीरो को लिखने की जरूरत है नहीं। घटा दो को हम इस पार लेके आ गए तो क्या हो गया, जोड़ दो को इस बराबर के इस पार लाएँगे तो घटा दो हो गया, ठीक है। अब एक बार जो है इसको लेना है, x जोड़ पांच बराबर ज़ीरो लेना है, एक बार x जोड़ दो इसको लेकर के ज़ीरो लेना है, एक बार इसको लेके ज़ीरो लेना है, ठीक है। या कितना हो जाएगा, x बराबर ये जोड़ पांच है तो बराबर के उस पार चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, घटा पांच हो जाएगा, ठीक है। हम लोगों को x का मान निकालना था, सो हम लोगों ने x का मान निकाल लिया है, ठीक है। देखिए दिखाई पड़ रहा है कि नहीं यहाँ, हाँ ठीक है। शून्य निकालना था, हम लोगों ने शून्य निकाल लिया। शून्य क्या क्या हुआ, तो x का जो मान है एक बार आया घटा दो और एक बार आया घटा पांच, यानी यदि हम इस घटा दो को इसमें डालेंगे तो इसका मान पूरा ज़ीरो हो जाएगा, या फिर घटा पांच को अगर इसमें डालेंगे तो भी उसका मान हो जाएगा ज़ीरो। दो ठो शून्य निकल गया। अब आगे क्या करना है, आगे देखो, यहां तक पहले इसको उतार लो, उतार लिए होंगे, ठीक है, या यहां लिख सकते हो, अतः दत्त बहुपद का शून्यक क्या क्या है, घटा दो तथा घटा पांच है, ठीक है। इतना लिख लिया। अब इसको यहां तक लिख लो, फिर उसके बाद मैं आगे बता रहा हूं क्या करना है, ठीक है। ठीक है, दिखाई पड़ रहा है। चलो अब इसको मिटा दे रहे हैं, याद रखना, एक आया घटा दो, एक आया घटा पांच आया, ठीक है। अब क्या लिखना है ये देखो, शून्य निकालने के लिए बोला था, पहले हम लोगों ने शून्य निकाल लिया।
वीडियो को रोक के उतार लिया करो, ठीक है? ठीक है, अब क्या करना है, देखो अब हमें शून्यकों और गुणांकों के बीच की संबंध क्या है उसकी जांच करना है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं शून्यकों का योग, शून्यकों का योग ऐसे ही लिखना है, जैसे बता रहे हैं ऐसे ही लिखना है। शून्यकों का योग यानी दोनों शून्यकों को हम लोग क्या करेंगे, जोड़ेंगे। क्या क्या शून्य का आया भाई, एक आया घटा दो, एक आया घटा पांच, तो जोड़ो, एक आया घटा दो और एक आया घटा पांच, घटा दो और घटा पांच को जोड़ो, कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा घटा सात हो जाएगा। क्या हो गया ये, या तो यही लिख लो, नीचे लिख लो, घटा दो और घटा पांच घटा सात हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत। अब देखो ध्यान दो, यहां क्या करो, अब इसको ध्यान से देखो, इसको अब याद रखना, यहां घटा लगाओ, यहां पहले क्या लगाओ, घटा लगाओ, ठीक है, अपनी मर्जी से याद रखो। शून्यकों का, का योग, शून्यकों का योग क्या होता है, ये घटा होता है, उसके बाद x का गुणांक होता है, x का गुणांक होता है, उसके बाद बटा में x स्क्वायर का गुणांक होता है, ठीक है। ये हम सबको पता है शून्यकों का योग क्या होता है भाई, घटा x का गुणांक बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो देखो हम लोग का जब दोनों ही शून्यकों को जोड़े तो आया कितना, घटा सात आया। अब हम देखेंगे कि ये जो घटा सात है क्या घटा x का गुणांक बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक के बराबर है कि नहीं, ठीक है। तो देखो हम सबसे पहले घटा लगा दिए, लगा दिए घटा, कोई दिक्कत। चलो अब जब घटा लगा, ये घटा यहां से आ गया सूत्र से, ठीक है, घटा आ गया। अब क्या लिखना है, x का गुणांक, x का गुणांक क्या है, x किसके साथ गुणा हो रहा है भाई, सात के साथ, तो यहां सात लिखो। अब बटा में लिखो, बटा में क्या लिखना है, एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है भाई, कुछ नहीं, मतलब एक है, है ना, तो एक लिख लिया। यहां देखो अब समझो, हमने दोनों शून्यकों को जोड़ा, कितना आया, घटा सात आया। उसके बाद हमने देखा कि ये जो घटा सात है ये किसके बराबर है, घटा। अच्छा इसमें और इसमें कोई फर्क है? कोई फर्क नहीं है ना। अगर ब्रैकेट को हटा देंगे तो घटा सात हो जाएगा, बटा में एक है तो बटा में एक का तो कोई मतलब ही नहीं होता है। घटा सात बटा एक का मतलब घटा सात ही हुआ। अब इसको देख के हम लोग बोलेंगे कि भाई ये घटा, ठीक है, ये सात क्या है, तो x का गुणांक है, x का गुणांक है, ठीक है, बटा में उसके बाद देखेंगे ये एक क्या है भाई, तो ये एक एक्स स्क्वायर का गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक है। ये हमें जांच करने बोल रहा था, सो हम लोगों ने जांच करके दे दिया। हम लोग जानते हैं कि जो शून्यकों का जो योग होता है, यानी दोनों शून्यकों को जब हम लोग जोड़ेंगे तो वो ये होता है घटा x का गुणांक बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो हम लोगों ने जब दोनों ही शून्यकों को जोड़ा तो वही आया, ये घटा सात आया ना, घटा सात को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, घटा सात बटा एक लिख सकते हैं। ये घटा भाई, ये घटा है, ये सात क्या है, तो x का गुणांक है, x का गुणांक है। ये एक क्या है भाई, एक्स स्क्वायर का गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक है। ये सिद्ध करना था, सो हम लोगों ने सिद्ध कर दिया, ठीक है। बस इतना करके छोड़ देना है, ठीक है। उसके बाद गुणांकों, हाँ अब शून्यकों का योग हो गया और शून्यकों का गुणनफल भी देख लेते हैं, ठीक है। शून्यकों का गुणनफल, ठीक है, शून्यकों का गुणनफल, दोनों शून्य को क्या करेंगे हम लोग, गुना करेंगे। तो घटा दो और घटा पांच को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, घटा दो और घटा पांच को गुना करेंगे तो घटा घटा जोड़ हो गया, दो पांच छह दस हो गया, ठीक है, दो पांच छह क्या हो गया, दस हो गया। अच्छा इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, दस बटा एक बोल सकते हैं, दस को, दस को हम लोग दस बटा एक बोल सकते हैं। और ये बताओ दस क्या है, ये अचर पद है, दस क्या है, अचर पद, ठीक है, बटा में ये एक क्या है, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक। ये भी चेक हो गया। देखो जब दोनों ही शून्य को गुना किए तो क्या आया, दस आया। दस को हम लोग दस बटा एक बोल सकते हैं, दस बोलो या दस बटा एक बोलो, बात बराबर है। और दस बटा एक है क्या भाई, तो ये अचर पद बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक। और हम लोग जानते हैं कि शून्य का जो गुणनफल होता है वो क्या होता है, अचर पद बटा एक्स स्क्वायर का गुणांक, जो हम लोग का आ गया आंसर, ठीक है। बस इतना करना था, इतना तक कर लो, इसका काम खत्म हो गया, ठीक है।